मड़वा गांव में पुराना विवाद को लेकर हुई मारपीट में सात लोग हुए जख्मी, जांच पड़ताल में जुटी पुलिस। हम आपको बता दें कि चिकसौरा थाना क्षेत्र के मड़वा गांव में पुराना विवाद को लेकर रविवार को दो पक्षों के बीच में जमकर मारपीट हो गया, जिसमें सात लोग जख्मी हो गए। चिकसौरा थाना पुलिस के सहयोग से सभी जख्मी को इलाज के लिए हिलसा के अनुमंडलीय अस्पताल में लाकर भर्ती कराया गया। जख्मी की पहचान जोधी रविदास के पुत्र सुरेश रविदास, सुरेश रविदास के पत्नी गुलाबी देवी, सुरेश रविदास के पुत्र शिवमोहन रविदास, शिवमोहन रविदास के पत्नी रुग्गी देवी, शिवमोहन रविदास के तीनों पुत्री डैजी कुमारी, प्रीति कुमारी एवं अनीसा कुमारी जख्मी हो गई। इलाज के दौरान परिजनों ने बताया कि पुराना विवाद को लेकर दो पक्षों के बीच में मारपीट हुआ है, जबकि एक सप्ताह पूर्व ही दोनों पक्ष के बीच पुराना विवाद को लेकर मारपीट हुआ था। उस वक्त भी चिकसौरा थाना में दोनों पक्षों की ओर से प्राथमिकी दर्ज कराई गई थी। रविवार को पुनः दोनों पक्षों के बीच में मारपीट हुआ है। पुलिस इस मामले की जांच पड़ताल कर रही है। काहे मारपीट हुआ?
मारपीट हुआ हम खाना बना रहे थे और
केसा केसी दुनों से होल है।
हम्म।
गुहार लेके आया बाहर।
पहले की विवाद है।
जैसे आठ पहले दुनों से झगड़ा हो
हाँ ये पाँच छः दिन पहले के विवाद हो गया था
हम्म।
केस
तो वो भी केस किया हम भी केस किए।
हम्म।
आज सपरवल गुहार लेके आई थी वो मरवाने के
क्या क्या चीज़ का पहले लड़ाई हुआ था?
लड़ाई हुआ था गाड़ी घिना था बच्चे हमको पानी लेवे जा रहे थे।
यही गाड़ी भी में माथा फूटल।
तो उस दिन देवी गाड़ी देने लगे यार।
क्या विवाद चला आ रहा था जिसमें मारपीट हुआ?
ये जैसे माने गाड़ी अफान उसको बरतुई कट जाता है तो सब घड़ी गाड़ी देते रहता है।
सब घड़ी गाड़ी देते रहता है वो।
तो यही सब बच्ची है जो
लड़का ने झगड़ा कर लिया झगड़ गया।
आपको भी चोट है?
यही फटल है यही है यही है।
और गोतिया है कि गांव के है?
एक गोतिया अपना है कि हाँ
अपने गोतिया है। और केस हुआ है दोनों तरफ ही थाना में।
हाँ दुतरफी केस हुआ है।
कितना दिन पहले?
एक केस तो कल अलै हमर वाला आ ओकर वाला पाँच तारीख के अलै।